मित्रों नमस्कार, आज दिनांक 15 अक्टूबर 2020। मित्रों आज जो एनसीटी कोर्स काउंसलिंग चल रही है अभी N B Ed M Ed B A B Ed B S C B Ed और B.Ed /M.Ed जो भी एनसीटी कोर्स के अधीन काउंसलिंग चल रही थी मित्रों, आज अतिरिक्त चरण काउंसलिंग का सीट अलॉटमेंट लेटर जारी कर दिया गया है मित्रों। और इसमें आपको जो आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है मित्रों, उस पर भी आपको एसएमएस आ गया होगा। अगर आपको कॉलेज अलॉट हो गया है तो जो भी आपने चॉइस फिलिंग करी थी उनमें से कोई एक कॉलेज आपको अलॉट हुआ है। आइए देखते हैं इसका नोटिफिकेशन। ये रहा मित्रों नोटिफिकेशन, लास्ट में seat allotment letter additional round 15 अक्टूबर 2020 और 19 अक्टूबर तक मित्रों ये काउंसलिंग चलना है, अतिरिक्त चरण काउंसलिंग। और 15 अक्टूबर से 19 अक्टूबर के बीच में आपको फीस पेड करना है और ऑनलाइन फ़ीस पेड करना है। और आपका जो कॉलेज है मित्रों, मैं बताना चाहूँगा यहाँ कि उस कॉलेज की जो निर्धारित एक साल का शुल्क है, ना कि दो साल का, एक साल के शुल्क की आधी फीस ही आपको पेड करना है। और आपको जो कॉलेज अलॉट हुआ है उसकी कितनी फ़ीस है ये आपको पता करना पड़ेगा, या आपको एसएमएस के द्वारा भी हो सकता है सूचित किया गया हो। और ये आपको आधी फ़ीस ऑनलाइन आपको पेड करनी है। और संभवतः जब भी आपका कॉलेज खुलेगा तब आपको ये जो आप अभी प्रिंट आउट करेंगे जो अपना फ़ीस पेड करने का, ये फ़ीस पेड का प्रिंट आउट और सीट अलॉटमेंट लेटर का भी प्रिंट आउट आपको लगेगा। इस, इन दोनों को आप संभाल के ज़रूर रख लीजिएगा। और जब भी कॉलेज खुलेगा मित्रों, तब आपको संबंधित जो भी कॉलेज अलॉट हुआ है बीएड का, वो बीएड कॉलेज आपका जिस भी हेल्प सेंटर के अधीन आता है, जैसे अभी आप हेल्प सेंटर पर वेरिफिकेशन कराने गए थे तो वो तो कहीं भी करा सकते थे, लेकिन जो बीएड कॉलेज आपको अलॉट हुआ है उस बीएड कॉलेज के हेल्प सेंटर पर आपको जा कर के फिर से एक बार आपको वेरिफिकेशन कराना होगा। लेकिन वो अभी नहीं कराना है आपको। कब कराना है आपको? जब आपका कॉलेज खुल जाएगा तो संबंधित कॉलेज के हेल्प सेंटर पर जा कर कर TC, migration, seat allotment letter और जो आपने फ़ीस पेड करी है उसका प्रिंट आउट और जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स हैं टेंथ से लेकर के ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन जिसके आधार पर आप सम्मिलित हुए हैं काउंसलिंग में, और मूल निवासी वगैरह, कास्ट सर्टिफिकेट, इन सभी डॉक्यूमेंट्स के साथ आपको अपने हेल्प सेंटर पर जाकर के वेरिफिकेशन फिर से करवाना पड़ेगा और फिर जाकर के आपको अपने कॉलेज में रिपोर्ट करनी पड़ेगी, तब जाकर के आपका एडमिशन पूर्ण माना जाएगा मित्रों। इसलिए इस बात का ध्यान रखें कि जब भी फीस पेड करें उसका प्रिंट आउट निकाल करके कॉलेज से संपर्क करें। कॉलेज भी आपको एसएमएस करेगा कि आपको कॉलेज कब खुल रहा है, इस बात का भी आप ध्यान देते रहें। उसका मैसेज भी आपको आएगा, इसलिए अपना मैसेज बराबर चेक करते रहें मोबाइल में। अभी हाल फिलहाल में सिर्फ और सिर्फ आपको 15 से 19 अक्टूबर के बीच में आपको फीस अकेले पेड करनी है मित्रों, और वो भी आधी शुल्क जमा करनी है एक साल की। और ये सीट अलॉटमेंट लेटर आपको प्रिंट करने के लिए क्लिक here दिया हुआ है। 19 अक्टूबर के पहले पहले यहाँ पर आपको फीस पेड करनी है। जैसे ही आप क्लिक here करेंगे मित्रों, आपका एप्लीकेशन नंबर आ जाएगा, आपको एप्लीकेशन नंबर आपको डालना है और उसके बाद आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ और ट्रांजैक्शन आईडी। मित्रों एक बार ध्यान दें, ट्रांजैक्शन आईडी हो सकता है आप फर्स्ट काउंसलिंग से अप्लाई कर रहे हो या सेकंड में आए हो या थर्ड में आए हो और अतिरिक्त चरण में भी आप सम्मिलित हुए हैं, तो जो अतिरिक्त चरण काउंसलिंग की चॉइस फिलिंग है मित्रों, उसकी ट्रांजैक्शन आईडी आपको डालना है। इस बात का ध्यान रखें कि जो Additional Round Counselling की जो चॉइस फिलिंग करी है उस पर आपको एक ट्रांजैक्शन आईडी मिला होगा, उस ट्रांजैक्शन आईडी को आपको यहाँ पर डालना है और इस कैप्चा को यहाँ पर डाल करके व्यू डिटेल करेंगे, आपका सीट अलॉटमेंट लेटर आ जाएगा और उसका आप कम से कम दो तीन प्रिंट आउट निकाल करके रख लें। तो ये मित्रों एक जानकारी है जो कि सीट अलॉटमेंट लेटर आज पंद्रह अक्टूबर को मध्य प्रदेश हायर एजुकेशन ने जारी कर दिया गया है। यहीं पर मित्रों आप देखेंगे कि पे एडमिशन फ़ी, आपको जैसे सीट अलॉटमेंट लेटर नीचे दिया हुआ है, ये देखिए, इसी के ऊपर देखिए पे एडमिशन फ़ी, आपको यहीं से पेमेंट करना है। जो भी पेमेंट करना है कॉलेज की उन्नीस अक्टूबर के पहले पहले पे एडमिशन फ़ी लिखा हुआ है, यहाँ पर आपको क्लिक करके आपको अपनी पेमेंट फीस करना, पेड करना पड़ेगा। इसमें भी आपको एप्लीकेशन नंबर डालना है, date of birth, transaction ID, same उसी प्रोसेस में जैसे आपने लेटर, आपने अलॉटमेंट लेटर अपना डाउनलोड किया है और ट्रांजैक्शन आईडी और इस कैप्चा को डालेंगे और उसके बाद फीस पेमेंट का आपका ऑप्शन खुल जाएगा। आप डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड किसी के द्वारा भी आप फीस पेड कर सकते हैं। फीस पेड करने में अगर आपको कोई दिक्कत आ रही है तो आप अपने नज़दीकी किसी भी एमपी ऑनलाइन कियोस्कर के पास जा कर के भी आप फीस पेड कर सकते हैं, लेकिन वहाँ आपको जो भी निर्धारित शुल्क है उसका कियोस्कर का वो आपको पेड करना पड़ेगा। तो मित्रों आज ही आपका सीट अलॉटमेंट लेटर जारी हो गया, फीस पेमेंट की भी प्रोसेस ऊपर दी हुई है, देख लिया आपने। आइए आपको एक बार बता दें कि इस साइट तक पहुंचने के लिए आपको कौन-कौन सी प्रोसेस किस प्रकार से करना है, आइए देखते हैं। आपको मित्रों सबसे पहले अपने गूगल क्रोम पर H E D dot M P online dot G O V dot in type करना है। जैसे ही आप H E D M P online G O V dot in type करेंगे मित्रों, ये ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर N C T course counselling का ऑप्शन आएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे मित्रों, इस तरीके से B A, B Ed, B Ed, B A, B L Ed सभी का ऑप्शन खुल जाएगा। मैं बी एड का बता रहा हूँ। बी एड का पर जैसे क्लिक करेंगे इस प्रकार का ऑप्शन आएगा। आवश्यक सूचना के बगल में प्रवेश प्रक्रिया लिखा है, इस पर क्लिक करना है। ये आपका ऑप्शन सामने आ जाएगा। यहाँ आप अपनी मेरिट लिस्ट भी देख सकते हैं। पे एडमिशन फ़ी, आपको जो फी में पे, निर्धारित बी एड कॉलेज का जो आपको फीस पेड करने का प्रोसेस है वो मिल जाएगा। और आपका रिसिप्ट चॉइस फिलिंग जो आपने करी है वो भी आप यहाँ से प्रिंट कर सकते हैं और सीट अलॉटमेंट लेटर भी कर सकते हैं। तो मित्रों, ये सूचना थी अतिरिक्त चरण काउंसलिंग की। आगे काउंसलिंग की क्या प्रोसेस है मित्रों, ये मैं आपको 19 तारीख को बताऊंगा, क्योंकि 19 तारीख तक कोई नोटिफिकेशन यदि अगर आता है आ, आगे की काउंसलिंग का एडिशनल राउंड पर अभी वन है और एडिशनल राउंड टू का यदि अगर आता है तो मैं आपको चैनल के माध्यम से सूचित करूंगा। और धन्यवाद, नमस्कार। अगर कोई दिक्कत होती है तो मुझसे आप कमेंट्स करके प्रश्न पूछ सकते हैं मित्रों, मैं बराबर आपकी मदद करूंगा। नमस्कार।